सालार में यश, प्रभास, नौरा फते ही दिखेंगे एक साथ फिल्म में होने वाला है धमाकेदार आइटम सॉंग सालार एक आगामी भारती एक्शन फिल्म है जिसका लेखन और निर्देशन प्रशान नील कर रहे हैं होमले फिल्म्स के तहत विजय किरांगदूर द्वारा निर्मित फिल्म को तेलगू और कणनड भाशाओं में एक साथ शूट किया जा रहा है और बाद में सालार को हिंदी, तमिल और मल्यालम में डग करेंगे आपको बता दे कि यह सालार फिल्म में पूरी एक्शन बेस फिल्म है अब आप जानते ही हैं कि एक मास मूवी में आइटम सॉंग देखने का अपना ही मज़ा है और यह बात लेखक और निर्देशक प्रशान नील को अच्छे से पता है कि कब कहां कौन सा डाइरेक्शन लोगों को अपनी और खीसता है और इस बात का जीता जाकता उधारन उन्होंने फिल्म केजी एफ में गली गली सॉंग से दिया था इस गाने को नेहा ककर ने गाया था और इस गाने पर मौनी रोय ने चारचान लगा दिये थे ये गाना काफी हिट भी हुआ था आपको बता दें कि इस फिल्म सालार में नौरा फते ही यश के साथ थिरकते हुए देखने को मिल सकती है जी हां सूतरों के मताबिक ऐसा कहा जा रहा है कि सालार में आइटम सॉंग होने वाला है जिसमें नौरा फते ही और यश मिलकर प्रभास के साथ डांस कर सकते हैं लेकिन आपको बता दें कि अभी तक सालार में नौरा फते ही आइटम सॉंग पर डांस करेंगी या नहीं इसकी अभी तक कोई भी अधिकारिक गुशना नहीं हुई है अब बात करें फिल्म की तो सालार में प्रभास के साथ श्रूती हसन मुख के भुमिका में नजर आने वाली है पृत्वी राज इस फिल्म में विलेन का रोल अदा कर रहे हैं साथ ही आपको बता दे कि यह सालार फिल्म 2023 में रिलीज हो सकती है ऐसा कहा जा रहा है वर्ग फ्रेंट की बात करें तो प्रभास के पास सालार के सिवा आदी पूरुष फिल्म है तो वहीं श्रूती हसन के पास फिलाल कोई फिल्म नहीं है